Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग जनरल स्टडी में हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आइए इसी के साथ आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्कंदगुप्त को किस स्तंभ लेख में शक्रोपम कहा गया? ऑप्शंस हैं कहोम स्तंभ लेख, जूनागढ़ अभिलेख, प्रयाग प्रशस्ति या फिर मंदसौर लेख। क्वेश्चन वन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, कहोम स्तंभ लेख। स्कंदगुप्त को शक्रोपम कहोम स्तंभ लेख में कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two. Question two में है एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? ऑप्शंस हैं ब्रह्मगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर भानुगुप्त। क्वेश्चन टू का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, भानुगुप्त। एरण अभिलेख का संबंध भानुगुप्त जो है उनसे है। एरण गुप्त काल में एक महत्वपूर्ण नगर था। यहाँ से गुप्त काल के अनेक अभिलेख प्राप्त हुए हैं और एरण से एक अन्य अभिलेख भी प्राप्त हुआ जो 510 ईस्वी का था। इसे भानुगुप्त का अभिलेख कहा जाता है। यह लेख जो है वो महाराजा भानुगुप्त के मंत्री गोपराज के विषय में था। उस स्थान पर आ, क्या हुआ कि भानुगुप्त के साथ जो संभवतः किसी युद्ध में ये जो गोपराज है वो आए होंगे मंत्री, ठीक है, और वो वीर गति को प्राप्त हो गए थे। और गोपराज की जो पत्नी है वो यहाँ पर सती हो गई थी, ठीक है, उनके मरने के बाद वो सती हो गई थी, इसलिए इस अभिलेख को एरण का सती अभिलेख भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Question three में है तोलकप्पियम ग्रंथ संबंधित है। ऑप्शंस हैं प्रशासन से, विधि से, व्याकरण और काव्य से या फिर उपर्युक्त सभी से। तो क्वेश्चन थ्री का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, व्याकरण और काव्य। तोलकप्पियम जो ग्रंथ है उसका संबंध व्याकरण और काव्य से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question four में है, एक मिनट, क्वेश्चन फोर में दिया गया है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ दो सूचियां हैं, पहली सूची में शासकों के नाम है, दूसरी सूचियों में उनको कौन सी उपाधि दी गई है वो कहा गया है। तो पहली सूची देखते हैं शासक कौन कौन से हैं, अशोक, कनिष्क, खारवेल और कुमारगुप्त। और उपाधियों में है विक्रमादित्य, कलिंग चक्रवर्ती, महेंद्रादित्य और देवपुत्र और प्रियदर्शी। नीचे कूट की सहायता से हमें इसका आंसर करना है।
तो क्वेश्चन फोर का जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? वो है option D, five four two three. Match करके एक बार देख लेते हैं। अशोक जो है उनका फाइव आ रहा है ना, अशोक का, को जो उपाधि दी गई है वो प्रियदर्शी की उपाधि दी गई है। अशोक को प्रियदर्शी की उपाधि है दी गई है और कनिष्क जो है इन्हें देवपुत्र की उपाधि दी गई है। खारवेल को कलिंग चक्रवर्ती की उपाधि दी गई है और कुमार गुप्त को महेंद्रादित्य की दी गई है। तो क्वेश्चन फोर का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में है भारतीय रंगमंच में यवनिका यानी पर्दा का शुभारंभ शुभारंभ किसने किया था? ऑप्शंस हैं शंकों ने, पार्थियनों ने, यूनानियों ने या फिर कुषाणों ने। क्वेश्चन फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, यूनानियों ने। भारतीय रंगमंच में यवनिका पर्दा का जो शुभारंभ किया था वो यूनानियों ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में है बराबर जहानाबाद जिला की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया था? ऑप्शंस हैं आजीवकों ने, थारुओं ने, जैनों ने या फिर तांत्रिकों ने। क्वेश्चन सिक्स का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, आजीवकों ने। बराबर यानी जहानाबाद जिला की गुफाओं का जो उपयोग है वो आश्रय गृह के रूप में आजीवकों ने किया था। देखिए क्या था कि यद्यपि जो अशोक थे वो स्वयं बौद्ध थे, मतलब कि बौद्ध धर्म को मानने वाले थे, लेकिन एक धार्मिक सहिष्णुता की नीति के तहत उन्होंने विभिन्न जितने भी जैन संप्रदाय के या जैन संप्रदाय संप्रदाय को पनपने का अवसर इन्होंने दिया था। ठीक है, तो इन गुफाओं का उपयोग इन्होंने आजीविका संप्रदाय के लिए किया था, आजीविका संप्रदाय के लिए आश्रय गृह के रूप में किया था। Question number seven, question seven में है पुंडवर्धन भुक्ति प्रांत अवस्थित थी। ऑप्शंस हैं उत्तर बंगाल में, बिहार में, उड़ीसा में या फिर असम में। क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, उत्तर बंगाल में। देखिए जो पुंडवर्धन है उसका उल्लेख गुप्तकालीन अभिलेखों में हुआ है। ठीक है, पुंड पुंडवर्धन का उल्लेख गुप्तकालीन अभिलेखों में हुआ है। इन अभिलेखों से ये सूचित होता है कि गुप्त साम्राज्य में पुंडवर्धन नाम की एक भुक्ति प्रांत थी जो पुंड देश के अंतर्गत आती थी। और इन ताम्रपट लेखों से ये भी सूचित होता है कि समग्र पूरा जो उत्तरी बंगाल था या फिर उसी को हम पुंड देश भी कह सकते हैं, वो पुंडवर्धन भुक्ति के अंतर्गत आते थे, उसी में ही सम्मिलित थे। तो क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में है, गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित में से किस एक पत्तन से संचालित होता है? ऑप्शंस हैं ताम्रलिप्ति, भड़ौच, कल्याण या फिर कॉम्ब्रे। क्वेश्चन एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, ताम्रलिप्ति। गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार जिस पत्तन से संचालित होता था वो है ताम्रलिप्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, sorry nine. Question nine में है, चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किस नदी के किनारे हर्षवर्धन को परास्त किया था? ऑप्शंस हैं महानदी, ताप्ती, नर्मदा या फिर गोदावरी। क्वेश्चन नाइन का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन सी, नर्मदा। चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने नर्मदा नदी के किनारे हर्षवर्धन को परास्त किया था। Next and last question, question number ten. Question ten में है, सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था। ऑप्शंस हैं कन्नौज व प्रयाग में, प्रयाग व थानेश्वर में, थानेश्वर व वल्लभी में या फिर वल्लभी व प्रयाग में। तो क्वेश्चन टेन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, कन्नौज व प्रयाग में। सम्राट हर्षवर्धन ने जो दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था वो कन्नौज और प्रयाग में किया था, कन्नौज या फिर प्रयाग में। ठीक है, तो आज की वीडियो हमारी यहीं पे ही समाप्त होती है। Thanks for watching.